सभी आंगनबाड़ी बहनों को मेरा नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम आप सभी को पोषण ट्रैकर ऐप में जो बच्चों की कैटेगरी है, जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, ये जो बच्चों की कैटेगरी है, इस कैटेगरी में जिनका भी उम्र छः माह या तीन साल पूरा हो जाता है तो उस बच्चे का जो नाम है वो एक से दूसरे कैटेगरी में चले जाना चाहिए। लेकिन आप लोग देख पा रहे होंगे कि काफ़ी टाइम से जो ये ऑटोमेटिक वाला सिस्टम है वो काम करना बंद कर दिया है, तो इससे जो आंगनबाड़ी सेविकाएं हैं वो काफ़ी परेशान है। जैसे कि ऑटोमेटिक जो नाम है वो इधर से इधर चला जाता था तो आंगनबाड़ी बहनों को इसमें कोई भी कार्य उतना नहीं करना पड़ता था। लेकिन ये जो ऑटोमेटिक सिस्टम बंद हो गया है तो इसमें जो बच्चों की कैटेगरी है वो ना तो इधर से इधर जा रहे हैं, ना इधर से इधर आ रहे हैं। तो इसके लिए आप सभी को क्या करना है, फिर से थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा, जिससे कि आप सभी लोग इस कैटेगरी से इस कैटेगरी में बच्चे को आसानी से भेज सकते हैं। तो चलिए इसके बारे में हम आपको बताएंगे कैसे आप लोग जो छः माह पूरे हो जाने के बाद तीन साल वाले कैटेगरी में बच्चे को कैसे भेजना है और तीन साल पूरे हो जाने के बाद इस तीन से छः साल वाले कैटेगरी में कैसे भेजना है। तो वीडियो आप सभी आंगनबाड़ी बहनों के लिए काफ़ी यूज़फुल होने वाली है। इस वीडियो में हम आपको पूरी जानकारी देंगे कैसे आप लोग एक से दूसरे कैटेगरी में बच्चे को भेज सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी आंगनबाड़ी भाई बहनों से, जो भी लोग हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं, उनसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप लोग इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आप में से काफ़ी लोग हैं जो वीडियो को देखते तो हैं लेकिन लाइक नहीं करते हैं, तो आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और जिन्होंने भी अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर ऑल का बटन ज़रूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। तो जैसे कि आप लोगों को ये प्रॉब्लम आ रही है कि जो बच्चे छः माह से तीन साल वाले कैटेगरी में नहीं जा रहे हैं, तो उसके लिए आपको क्या करना है, मैं आपको यहाँ पे दो सिंपल तरीका बताऊंगा जिससे कि आप लोग आ, आसानी से एक से दूसरे कैटेगरी में बच्चे को भेज सकते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे जीरो से छः माह वाले बच्चे को इस कैटेगरी में भेजेंगे। कैसे भेजना है चलिए हम आपको बताते हैं। पहले हम यहाँ पे जीरो से छः माह वाले बच्चे की कैटेगरी को ओपन करेंगे और यहाँ पे देख लेंगे कि किनका उम्र जो है छः माह पूरा हो चुका है। तो लगभग इसमें तीन चार ऐसे बच्चे हैं जिनका छः माह पूरा हो चुका है। तो अब यहाँ पे देख सकते हैं जो प्रिया कुमारी का नाम है, इसका जो उम्र है वो छः माह पूरा हो चुका है। तो अब हम इसी बच्चे को छः माह से लेकर तीन साल वाले बच्चे की कैटेगरी में भेजने वाले हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पे छः माह से तीन साल वाले बच्चे की कैटेगरी को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे न्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन, तो आपको यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। न्यू रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं आप सभी को मालूम ही होगा। जैसे कि जिस बच्चे का भी नाम वहाँ से हटाकर इस छः माह से तीन साल वाले बच्चे की कैटेगरी में ऐड करना है। तो उस बच्चे का सारा डिटेल्स हम यहाँ पे उसका नाम, डेट ऑफ बर्थ और माता-पिता का नाम, मोबाइल नंबर यहाँ पे लिख लेंगे। चलिए हम फटाक से लिख लेते हैं, उसके बाद आपको आगे का प्रोसेस बताते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं जिस बच्चे को हमें उस कैटेगरी से इस कैटेगरी में भेजना है उसका हमने सारा बायोडेटा यानी कि सारा डिटेल्स हम यहाँ पे लिख चुके हैं। नाम, डेट ऑफ बर्थ जैसा उसमें था वो सभी चीज़ आपको यहाँ पे डाल देना है। डालने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं, इस सबमिट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट वाले पे क्लिक करेंगे तो आपका रिकॉर्ड यहाँ पे सफलतापूर्वक दिखाएगा कि आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो सफलतापूर्वक यहाँ पे हो चुका है। तो आपको यहाँ पे थोड़ा सा वेट कर लेना है और यहाँ पे आपको नाम चेक कर लेना है जिसका हमने नाम यहाँ पे रजिस्ट्रेशन किया है। जैसे कि हमने जिसका रजिस्ट्रेशन किया है उसका नाम प्रिया कुमारी था, तो यहाँ पे आपको प्रिया कुमारी चेक कर लेना है। यहाँ पे देख सकते हैं प्रिया कुमारी आ चुका है और यहाँ पे तीन बच्चों का जो नाम है वो प्रिया कुमारी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जिस बच्चे का जो यहाँ पे कोई भी स्टेटस नहीं दिखा रहा है, जैसे कि ग्रोथ मॉनिटरिंग का, तो यहाँ पे समझिए कि इसी बच्चे का नाम हमने यहाँ पे ऐड किया है। तो इस बच्चे का यहाँ पे से आप लोग देख सकते हैं कि डेट भी देख सकते हैं कि कब हमने ऐड किया है, यहाँ पे सारा कुछ दिखा देगा। देख सकते हैं पंद्रह तीन दो हज़ार इक्कीस रात को दस बजकर चौबीस मिनट पर हम हमने अभी अभी इसको आ, इसका रजिस्ट्रेशन किया है। इतना सारा चीज़ करने के बाद आपको एक बार फिर से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पे जो जीरो से छः माह की जो बच्चे की कैटेगरी है इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद जिसका भी नाम हमने छः माह से तीन साल वाले कैटेगरी में ऐड किया है उस बच्चे का नाम आपको यहाँ से हटाना होगा। तो नाम हटाने के लिए आपको क्या करना है, ये जो थ्री डॉट वाला ऑप्शन है इस थ्री डॉट वाले ऑप्शन पे आपको एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे डिलीट का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। तो यहाँ से उस लाभार्थी का नाम यानी उस बच्चे का नाम यहाँ से हटा सकते हैं। तो यहाँ पे हम डिलीट वाले पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे हाँ वाले पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही हाँ वाले पे क्लिक करेंगे तो यानी इस बच्चे का जो नाम है हमने न्यू रजिस्ट्रेशन वहाँ पे कर दिया है, तो यहाँ से उस बच्चे का नाम यहाँ से हटाना होगा। तो इस प्रकार से देख सकते हैं कि उस बच्चे का नाम जिसका नाम था प्रिया कुमारी, यहाँ से वो हट चुकी है। तो इस प्रकार से जिस भी बच्चे का नाम आपको इस कैटेगरी से इस कैटेगरी में ले जाना है तो आप लोग आसानी से यहाँ से यहाँ आकर न्यू रजिस्ट्रेशन करके इसमें एंट्री कर सकते हैं। चलिए अब हम आपको दूसरा तरीका बताते हैं कैसे इस दूसरे तरीके में आप लोग यहाँ से इस बच्चे को यहाँ ट्रांसफ़र कर सकते हैं। मान लीजिए किसी और बच्चे का जो उम्र है वो छः माह यहाँ पे पूरा हो चुका है, तो उसको यहाँ से नोट कर लेना है और यहाँ पे छः माह से तीन साल वाले बच्चे की कैटेगरी को ओपन कर लेना है।
ओपन करने के बाद यहाँ पे देख लेना है कि किस बच्चे का जो उम्र है वो तीन साल पूरा हो चुका है, जिसका नाम हमें छः माह से तीन साल वाले बच्चे की कैटेगरी से हटाना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस बच्चे का जो उम्र है वो तीन साल पूरा हो चुका है। तो उस बच्चे का यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे प्रोफाइल अपडेट पे क्लिक करेंगे और जिस भी बच्चे का नाम, जैसे कि हमने जीरो से छः माह में आपको बताया कि जिनका भी नाम जीरो से छः माह से हटाना हो तो आप प्रोफाइल अपडेट करके भी जिनका यहाँ पे थ्री इयर्स पूरा हो चुका है उनके प्रोफाइल अपडेट में आके यहाँ से इस बच्चे का जो नाम है आदित्य कुमार, यानी इसका जो उम्र है वो थ्री इयर्स पूरा हो चुका है, तो उसी के जो भी नाम है और जो भी डिटेल डेट ऑफ बर्थ है, जो भी माता पिता का नाम है, वो सभी डिटेल्स हटा के उस नए बच्चे का यानी छः माह जिनका पूरा हो चुका है उस बच्चे का नाम यहाँ पे आप लोग ऐड करके यहाँ पे सबमिट कीजिएगा, तो आपका वो भी नाम यहाँ पे जुड़ जाएगा। और जोड़ने के बाद फिर से आपको यहाँ पे आ जाना है, छः माह से तीन साल वाले बच्चे में यहाँ पे उसका नाम जुड़ जाएगा, तो यहाँ से उस बच्चे का नाम आपको हटाना होगा। तो यहाँ पे आके क्लिक करके जिस भी बच्चे को हमने इस कैटेगरी से उस कैटेगरी में भेजा है उसका नाम यहाँ पे आपको देख लेना है किसको हमने भेजा था, उसके थ्री डॉट पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक बार आपको डिलीट वाला ऑप्शन चूज करके उस बच्चे का नाम यहाँ से हटा देना है। तो इस प्रकार से देख सकते हैं कि जो पोषण ट्रैकर ऐप है जिसमें आपको एक बार फिर से मेहनत करनी होगी और जो भी बच्चों का उम्र हो चुका है उसको यहाँ से यहाँ ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और उसी प्रकार यहाँ से यहाँ ट्रांसफ़र करने के लिए आपको क्या करना है, जैसे हमने आपको बताया कि न्यू रजिस्ट्रेशन करना है। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे किसी बच्चे का जो उम्र है वो तीन साल पूरा हो चुका है, तो उस बच्चे का यहाँ पे आपको क्या करना है, छः माह से तीन साल वाले बच्चे की कैटेगरी ओपन करनी है और यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन पे आपको एक बार क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद जिनका भी तीन साल पीछे वाले कैटेगरी में पूरा हो चुका है उनका यहाँ पे नाम, डेट ऑफ बर्थ और जो भी डिटेल्स है उस बच्चे का यहाँ पे एंट्री करके यहाँ पे सबमिट कर दीजिएगा। और सबमिट करने के बाद और जो भी नाम है वो आपको यहाँ पे दिखाने लगेगा और यहाँ से आपको क्या करना है, एक बार फिर आना है और उस उस बच्चे का नाम यहाँ से डिलीट कर देना है। इस प्रकार से समझ चुके होंगे किस प्रकार से जो बच्चों की कैटेगरी है यहाँ से यहाँ आप लोग ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और हम आपको बताते हैं जैसे कि जिनका भी उम्र यहाँ पे छः वर्ष पूरा हो चुका है उस बच्चे को यहाँ पे देख लेना है किनका यहाँ पे छः वर्ष पूरा हो चुका है और जिनका भी छः वर्ष यहाँ पे पूरा हो चुका है उस बच्चे के थ्री डॉट के आगे आपको क्लिक करना है। जैसे कि यहाँ पे देखते हैं किसका यहाँ पे छः वर्ष पूरा हो चुका है, तो देखिए यहाँ पे शिवम कुमार जिनका नाम है इनका यहाँ पे छः वर्ष कंप्लीट हो चुका है। तो इसके थ्री डॉट के आगे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो डिलीट का ऑप्शन है उस पर हम लोग क्लिक कर देंगे। जैसे कि ये जो कैटेगरी है तीन से छः साल वाले बच्चे की कैटेगरी है, अब यहाँ से हमको आगे नहीं भेजना है, यानी इस बच्चे का जो उम्र है वो छः साल पूरा हो चुका है, वो दूसरे किसी स्कूल में जाने लगा है तो उसका नाम यहाँ से आप हटा सकते हैं। तो डिलीट बेनिफिशरी वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे जिस भी बच्चे का उम्र छः वर्ष पूरा हो गया है उसको यहाँ से डिलीट करके हटा देना है। तो चलिए यहाँ पे हम डिलीट कर देते हैं। देख सकते हैं जिसका नाम है शिवम कुमार, यहाँ से आप डिलीट कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे तीन शिवम कुमार थे, तो अब यहाँ पे दो ही शिवम कुमार दिखा रहा है, यानी तीसरा जो शिवम कुमार जिनका उम्र छः वर्ष था वो यहाँ से हट चुका है। तो इस प्रकार से देख सकते हैं कि जो कैटेगरी है हमने इसमें आपको सारी डिटेल्स बता दी कैसे आपको छः माह से लेकर तीन तीन साल वाले बच्चे में भेजना है और छः माह से तीन साल वाले बच्चे का उम्र हो जाने के बाद कैसे आपको तीन से छः साल वाले कैटेगरी में भेजना है। उम्मीद है हमने आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी समझा दी होगी। आशा करता हूं आप सभी को वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और इसके रिगार्डिंग आपके मन में जो भी आ, सवाल या सुझाव है आप हमें कमेंट बॉक्स में शेयर कर दीजिए। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।